Hello everyone, welcome to our channel MP board English medium. So guys, finally मैं फर्स्ट टाइम हिंदी मीडियम वाले बच्चों के लिए कोई कंटेंट बना रहा हूँ। इससे पहले मैं जितनी भी वीडियोस पोस्ट करता था, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पोस्ट करता था, इवन दो साल से हिंदी मीडियम वाले जो बच्चे थे वो मुझसे रिक्वेस्ट कर रहे थे कि भैया आप हिंदी मीडियम में भी कंटेंट लेकर के आइए। सो फाइनली इस साल मैंने डिसाइड किया था कि इस साल मैं हिंदी मीडियम वाले बच्चों की भी हेल्प करूँगा, बिकॉज जो क्वेश्चन मैं इंग्लिश में देता हूँ वही क्वेश्चन हिंदी मीडियम वाले बच्चों को इंग्लिश में ट्रांसलेट करके चाहिए, बिकॉज क्वेश्चन पेपर में क्वेश्चन तो सेम ही आता है, चाहे इंग्लिश मीडियम का बच्चा हो चाहे हिंदी मीडियम का बच्चा हो, बस लैंग्वेज का डिफरेंस रहता है, क्वेश्चन सेम ही होता है दोनों एग्जाम पेपर्स में। ठीक है, सो आज इस वीडियो में मैं आप लोगों को फिजिक्स के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देने वाला हूँ, आपके भौतिक शास्त्र के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देने वाला हूँ। देखो गाइस, मैं इंग्लिश मीडियम से था, था हो सकता है कि मेरी हिंदी में थोड़ी टूट फूट हो तो इसमें मुझे थोड़ा सा माफ़ कर देना, अगर कुछ गलती होती है तो प्लीज़ इसको कंसिडर कर लेना। बाकी आप लोगों को मैंने प्रॉपर ट्रांसलेट करके सारी चीज़ें बताऊँगा। ठीक है, तो गाइस शुरू करते हैं आज के इस वीडियो को। और आज के इस वीडियो में हम लोग जिस चैप्टर के बारे में बात करने वाले हैं, जिस अध्याय के बारे में बात करने वाले हैं, वो है आपका भौतिक शास्त्र का अध्याय नंबर एक, जिसका नाम है वैद्युत आवेश एवं क्षेत्र। ये देखिए, एक इलेक्ट्रोस्टैटिक्स नाम का हमारा फिजिक्स का पहला यूनिट है, जिसके अंदर दो चैप्टर आते हैं, जिसमें से चैप्टर नंबर वन आपका अध्याय एक जो है वैद्युत आवेश एवं क्षेत्र, इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम इस वाले वीडियो में डिस्कस करेंगे। आप लोगों से रिक्वेस्ट करता हूँ कि जितने मैं आपको क्वेश्चन दे रहा हूँ ये मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन है, बहुत ज़्यादा इनसे पूछा जाता है। पिछले दो साल से आप मेरे चैनल पे हिस्ट्री देख सकते हैं, क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा पूछे गए हैं जो मैंने बच्चों को बताए थे। तो मेक श्योर आप इन क्वेश्चन को अच्छी तरीके से प्रैक्टिस करें। तो हम बात करते हैं सबसे पहले ब्लूप्रिंट के हिसाब से इस वाले जो चैप्टर है इसमें से कौन कौन से नंबर के और कितने नंबर के क्वेश्चन हमें पूछे जाने वाले हैं। तो ब्लूप्रिंट को देखें, ब्लूप्रिंट मैंने समझा चुका हूँ चैनल पे। तो ब्लूप्रिंट के हिसाब से इस वाले यूनिट से हमको एक ऑब्जेक्टिव, एक दो नंबर का क्वेश्चन और एक तीन नंबर का क्वेश्चन आने वाला है। तो जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होते हैं उसके बारे में मैं एक अलग वीडियो बनाऊंगा। इस वाले वीडियो में हम दो नंबर और तीन नंबर के क्वेश्चन की बात करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं दो नंबर के क्वेश्चन की, यानी दो अंकों के प्रश्नों की। तो दो अंकों के जो प्रश्न हैं वो मेरे हिसाब से जो आ सकते हैं वो आपकी स्क्रीन पे आपको दिख रहे हैं। अगर आपको इस पीडीएफ को डाउनलोड करना है, ये पूरी पीडीएफ की मैं आप लोगों को लिंक दे दूंगा। अगर आपको डाउनलोड करना है तो मेरे telegram channel की आपको लिंक मिलेगी डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पर जाइए, उसको ज्वाइन कीजिए, वहाँ पे आपको एक पीडीएफ मिलेगी, उस पीडीएफ को आप चाहो तो डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है गाइस, सबसे पहले बात करते हैं प्रश्न नंबर एक की। तो प्रश्न नंबर एक जो है आपका वो ये है, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता को परिभाषित करें। वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता को परिभाषित करें। तो ये आप लोगों का प्रश्न है। अगर ये एग्जाम में आप लोगों से पूछा जाता है तो मुख्यतः दो नंबर से ये आप लोगों को पूछा जा सकता है, तो इसको अच्छे तरीके से आप लोगों को प्रिपेयर करना है। दूसरा क्वेश्चन आता है वैद्युत द्विध्रुव, ठीक है, द्विध्रुव यानी डायपोल। मैंने आप लोगों से कहा था मेरी हिंदी थोड़ी इधर उधर हो जाए बिकॉज मैं फर्स्ट टाइम है कि हिंदी मीडियम में क्वेश्चन दे रहा हूँ। ठीक है, तो वैद्युत द्विध्रुव यानी डायपोल क्या होता है आप लोगों को पूछा जा रहा है दूसरे वाले प्रश्न में। सारे क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में आ चुके हैं पिछले कई सालों में, तो इसको अच्छे से प्रैक्टिस करना। ठीक है, तीसरा प्रश्न आता है वैद्युत बल रेखाओं के कोई चार गुण लिखिए।
आपकी वैद्युत बल रेखा यानी जो इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन होती है, इसके आप लोगों को चार प्रॉपर्टी, चार गुण पूछे जा रहे हैं। अगर कोई हिंदी इंग्लिश मीडियम वाला बच्चा देख रहा है तो इंग्लिश मीडियम में मैं ऑलरेडी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस चैप्टर के अपलोड कर चुका हूँ। अगर आपने नहीं देखा तो आप लोगों को लिंक मिल रही है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, जाके देख सकता है। ठीक है, चौथा क्वेश्चन आता है, वैद्युत फ्लक्स को परिभाषित कीजिए तथा यह कितने प्रकार के होते हैं लिखिए। आप लोगों को इलेक्ट्रोस्टैटिक फ्लक्स या फिर इलेक्ट्रिक फ्लक्स या फिर वैद्युत फ्लक्स फ्लक्स इसके बारे में आप लोगों को पूछा जा रहा है कि फ्लक्स की परिभाषा लिखिए तथा फ्लक्स कितने प्रकार के होते हैं इसको बताइए। सिंपल सा क्वेश्चन है, दो नंबर के लिए पूछा जा सकता है। पांचवा क्वेश्चन आता है, सिद्ध कीजिए कि विद्युत क्षेत्र के समांतर पृष्ठ से गुजरने वाले विद्युत फ्लक्स का मान शून्य होता है। ये क्वेश्चन पिछले साल ही पूछा गया है बोर्ड परीक्षा 2022 में। ठीक है, बोर्ड परीक्षा 2022 का ये क्वेश्चन है, तो इसको अच्छे से प्रैक्टिस करना हो सकता है कि इस साल भी ये रिपीट हो जाए। अब बात करते हैं हम तीन अंकों के क्वेश्चन की। तो तीन अंकों में मेरे हिसाब से बस दो ही प्रश्न बन सकते हैं इस वाले चैप्टर से। तो पहला प्रश्न ये है, कूलम का नियम लिखिए तथा इस नियम के आधार पर एकांक अवशेष की परिभाषा लिखिए। तो ये है आप लोगों का तीन नंबर में जो क्वेश्चन बैठ सकता है वो। और दूसरा क्वेश्चन है, गॉस प्रमेय लिखिए, यानी गॉस का जो थ्योरम है वो आप लोगों को लिख के आना है। उसका जो स्टेटमेंट होता है वो लिखना है आपको, उसको प्रूफ नहीं करना है, उतना बड़ा सा जो डेरिवेशन है वो आपसे नहीं पूछा जा रहा है, ओनली आपको स्टेटमेंट लिखना है और इसका फॉर्मूला लिख के आ जाना है। ये थे इस वाले चैप्टर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, महत्वपूर्ण प्रश्न। अगले वीडियो में हम केमिस्ट्री के फर्स्ट चैप्टर को पकड़ेंगे, उसके बाद बायोलॉजी के फर्स्ट चैप्टर को, फिर मैथमेटिक्स के फर्स्ट चैप्टर को, इस तरह से फिर उसके बाद वापस से फिजिक्स का सेकंड चैप्टर, इस तरह से हमारी जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज़ है वो चलेगी। अगर आपको इस पीडीएफ को डाउनलोड करना है तो आप टेलीग्राम पे कर सकते हैं। अगर आप लोगों को हमसे कोई क्वेश्चन करना है तो आप मेरे इंस्टाग्राम चैनल को भी फॉलो कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पेज हमारा है MP board English medium नाम से, आपको लिंक मिलेगी इसकी भी डिस्क्रिप्शन में। अगर आप लोगों को किसी तरह का कोई डाउट है तो आप मुझे वहाँ पे कॉन्टैक्ट भी कर सकते हैं। आई होप आप सभी को ये वीडियो पसंद आया होगा तो इसको लाइक कीजिएगा। Thank you for watching this video. मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।